Nirbhaya की मां ने R9TV से Exclusive जब बातचीत की, उन्होंने कहा कि थोड़ा वक्त लगा और ये वक्त काटना बहुत ज्यादा मुश्किल था, लेकिन हमने काटा। भरोसा कानून पर था, अदालत पर था, इसलिए ये लंबा वक्त 2012 से लेकर 2020 तक का हमने काट लिया। अदालत का फैसला सुकून देने वाला है। अब जाकर Nirbhaya को इंसाफ मिला है, उनको इंसाफ मिला है। क्या कुछ कहा, पूरी बात R9TV पर हम आपको दिखा रहे हैं।
इस वक्त मेरे साथ वो माँ मौजूद है जिसने सात साल का बड़ा लंबा सफ़र तय किया है ताकि उसकी बेटी को इंसाफ मिले। मैं आज उन्हीं से जानूँगी कि इन सात सालों में उन्होंने कितनी दिक्कतों का सामना किया। इस वक्त मेरे साथ Nirbhaya की माँ आशा देवी जी हैं। सात साल लग गए आपको इंसाफ पाने के लिए, क्या इस फैसले से आप पूरी तरीके से संतुष्ट हैं?
देखिए, हमने सात साल संघर्ष किया और इसीलिए किया तो संतुष्ट हैं क्योंकि लेट हुआ और बहुत लेट हुआ, सात साल लग गया। लेकिन संतुष्ट इसलिए हैं कि हम इसीलिए संघर्ष कर रहे थे तो फाइनली उनका डेट डिसाइड हो गया कि बाईस को फांसी होगी। संतोष है इसलिए कि अब उम्मीद है, जगी है कि नहीं अब उनको बाईस तारीख को फांसी हो जाएगी और बेटी को इंसाफ मिलेगा। जो भी ये लेट हो हुआ है तो कहीं ना कहीं ये है जो हमारी जुडिशरी है या हमारी न्याय व्यवस्था है, इसके कमी से हुआ है। क्योंकि कानून तो है, कोर्ट तो है, लेकिन नियम या एक समय निर्धारित नहीं है, समय का बाउंड नहीं है कि नहीं कितने महीने में इन इनको क्यूरी करना है, कितने महीने में इनको सुप्रीम कोर्ट से निकलना है, कि माने समय बाउंड नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उनके पास अनलिमिटेड टाइम है जिसका वो फायदा उठा रहे हैं। आ, मैंने इस केस को कंटिन्यू लड़ा है, फिर भी सात साल लग गए। तो जो अनलिमिटेड टाइम है इनके पास, जो समय बाउंड नहीं है, उसी का ये मुजरिम फायदा उठा रहे हैं, उनकी वकील फायदा उठा रहे हैं। और खींचते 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 इतना लंबा खींचा कि सात साल का समय निकल गया। कल भी जो डेट फाइनल हुई है, कल भी वो यही कह के डेट को आगे बढ़ाना चाहते थे कि नहीं हमारे पास अधिकार है, लेकिन कोर्ट ने, जेल ने दो दो बार जेल ने नोटिस किया, बार बार कोर्ट ने उनको समय दिया, वार्निंग किया कि नहीं जो भी आपका अधिकार है। वीडियो दो दो बार कॉन्फ्रेंसिंग हुई, मुजरिमों से हुआ कि जो भी आपका अधिकार है उसको आप इस्तेमाल करिए, लेकिन उन लोगों ने नहीं किया, समय खींचते गए।
तो कहीं ना कहीं ये हमारे यहाँ जो कानून व्यवस्था है उसकी कमी है, जो लोगों को समय से इंसाफ नहीं मिलता, लोगों को इतना संघर्ष करना पड़ता है और इसका परिणाम समाज में हमारे बच्चियों को भुगतना पड़ता
सात साल का लंबा सफ़र जो आपने तय किया, इसमें आपको कितनी मुश्किलें, कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा?
है। देखिए, बहुत मुश्किल रहा, बहुत चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि चीज़ें हमें नहीं पता थी। हम बहुत एक नॉर्मल तरह से अपने बच्चों के साथ घर में रहते थे, उनको पढ़ाए लिखाए। इस चीज़ से हम बहुत दूर दूर तक हमारा कोई कानून से लेना देना नहीं था। एक एक चीज़ के लिए इतनी चुनौतियाँ हुई कि एक एक चीज़ के लिए हम दो दो तीन तीन महीने हमें भागना पड़ा एक चीज़ को पता करने के लिए। बहुत चुनौतीपूर्ण रहा। लेकिन इन सात साल में बहुत चीज़ों का अनुभव हुआ कि हमारे कानून में कहाँ कहाँ कमियाँ हैं, कहाँ कहाँ अगर ठीक हो सकता है तो हमारे बच्चियों को जल्दी न्याय मिलेगा या कानून के प्रति लोगों का विश्वास जगेगा या ऐसे लोगों को मन में डर होगा, ये जरूर अनुभव हुआ। तो
क्या आपको लगता है कि ऐसे फैसलों के बाद जिनकी गंदी सोच है, जो ऐसी हरकतें करते हैं, उन्हें डर आएगा और वो ऐसी हरकतें करना छोड़ देंगे?
जी बिल्कुल डर होगा, उनके घर में डर होगा, उनके परिवार में डर होगा, उनको माँ बाप को डर होगा, खुद को डर होगा कि देर से ही सही अगर हम ऐसा कुछ करेंगे तो हमें फांसी जरूर होगी। सबसे पहले तो परिवार, माँ बाप अपने बच्चों को समझाना सिखाना शुरू करेंगे। खुद भी ऐसे लोग एक बार सोचेंगे कि नहीं, अगर हम भी ऐसा कुछ करते हैं तो हमें भी सज़ा ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आज के डेट में घटनाएं रोज होती हैं लेकिन किसी को सज़ा नहीं मिलती है। जेल में ज़रूर रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, मस्ती करते हैं, लेकिन उनको फांसी की सज़ा नहीं होती है। तो जब ये फांसी होएगी, समाज में इसका एक बहुत बड़ा संदेश जाएगा। ऐसे करने से एक बार ज़रूर वैसे लोग सोचेंगे।
जब आप ये सात साल की लड़ाई लड़ रही थी, उसी बीच आपको हैदराबाद, उन्नाव जैसे दुष्कर्म के बारे में पता चला होगा, तो क्या आपके मन में आया और क्या आपने उस टाइम सोचा?
क्योंकि हमने ये नहीं कि सात साल पहले घटना हो गई या हम सात साल बीत गए, नहीं, हम उस घटना को हर रोज जिए हैं, हर वक्त जिए हैं। कभी अपने रूप में, कभी किसी बच्ची के साथ हुआ उसके लिए, कभी कहीं हुआ, मैंने हर रोज उस चीज़ को हम महसूस किए हैं। जब भी खासकर इन दिसंबर महीने में हैदराबाद की घटना हुई, उसके बाद तो अलग-अलग जगहों पे कम से कम सात आठ बच्चियों को जला दिया गया, मैंने दसों बच्चियों के साथ क्राइम हुआ।
लेकिन आज भी हम खाली बात करते हैं, हम चीज़ों को ठीक करने की बात करते हैं, आज भी हम समस्या का समाधान नहीं निकाल पाए हैं। हमारा सरकार या हमारा सिस्टम अभी भी समस्या का समाधान नहीं निकाल पाया है। तो कहीं ना कहीं जो ये जुडिशरी है इसको बहुत ठीक होने की ज़रूरत है। सब कुछ होते हमारे पास, पुलिस है, जुडिशरी है, सरकार है, फिर भी हमारी बच्चियां इतनी डरी हुई क्यों हैं? हमारे बच्चियों के साथ हर रोज़ कहीं ना कहीं क्राइम क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे जुडिशरी में जो कानून है उसमें बहुत लो पॉइंट्स है, उसका वो मुजरिमों को सपोर्ट करता है जो सज़ा नहीं मिलती है।
उन्नाव जैसे पता नहीं कितने केसेस हैं जो कोर्ट में आज भी पेंडिंग है, लंबित है, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
उनके लिए भी यही हम कहना चाहेंगे कि हार नहीं माननी चाहिए। संघर्ष बहुत लंबा है, मुश्किलें बहुत है, लेकिन सच्चाई दबती है, मरती नहीं है, तो एक ना एक दिन इंसाफ जरूर मिलेगा।
ऐसे बहुत से लोग हैं जो ऐसे केसेस के लिए कहीं ना कहीं हिम्मत नहीं जुटा पाते, क्योंकि उनको लगता है कि उन्हें काफ़ी लंबा समय तय करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं डर उनके मन में होता है कि अपनी आवाज़ नहीं उठानी चाहिए, तो उन लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये जो ऐसे सोच रहे हैं वो गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, क्योंकि हमें भी कई बार हमें बहुत चुनौतियाँ का सामना करना पड़ा है। कई बार लगता है कि पता नहीं क्या होगा, लेकिन कहीं ना कहीं हमें विश्वास था कि जिस तरह से बच्ची के साथ क्राइम हुआ है, अगर संविधान में सजा है, संविधान में है सजा है कि फांसी होगी, तो एक न एक दिन जरूर होगी, क्योंकि Nirbhaya से खराब केस कुछ नहीं हो सकता और कुछ भी नहीं हो सकता। तो मुझे कहीं ना कहीं एक विश्वास न्याय के प्रति जुड़ा हुआ था और वो आ, उसी के धैर्य के साथ हमने लड़ाई लड़ी। आज उस मुकाम तक पहुँचे हैं और उम्मीद करके कह सकते हैं कि नहीं, अब उनको फांसी हो जाएगी।
देश की महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे हमें ये ज़रूरी है, हम यही कहना चाहेंगे हर माँ बाप को, हर बच्ची को कि अपने बच्चियों के मन से डर को निकालें, क्योंकि कहीं ना कहीं हम डर भर देते हैं, लेट से जाओगे कुछ हो जाएगा, ये फलान ठिकान। तो बच्चियों को मन से डर निकालें, उनको सक्षम बनाएं, उनको निडर करें। एक समय वो भी आएगा कि हमारी बच्चियां अपना सुरक्षा खुद करेंगी, खुद जवाब करेंगी, लेकिन इसके लिए हमें माँ बाप को, परिवार को, बच्चियों को सपोर्ट करना होगा, उनको सक्षम करना होगा। सबसे ज़रूरी है कि हम उनको निडर करें।
अंतिम सवाल मेरा आपसे ये है कि कई कई बार ऐसा हुआ कि आप जो हैं आपने फैसले कुछ और चाहे और दिख कुछ और रहा था और आप कई बार टूटी भी, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारी। आपने जो ये लंबा सफ़र तय किया, ये ठान के किया कि आपकी जीत होगी और वो दिखी भी। तो इस लंबे सफ़र में आपकी कई मुश्किलें आपके सामने आई, आप हारी भी, तो ये हिम्मत आपको कहाँ से मिली?
देखिए, समय बहुत बलवान होता है, अपने हिसाब से चलता है और सब कुछ करवाता है। तो जो हमारे साथ, हमारे बच्ची के साथ घटना हुई, जो हमने जिस हालत में हमने अपने बच्ची को देखा या दस दिन जिंदा रही, उसके साथ रहे, वो उसका खून से लथपथ चेहरा, कटा पीटा शरीर, उसने हमें हिम्मत दिया कि हम इतना कुछ देख के हम घर में नहीं बैठ सकते। मुझे पता था मैं कुछ भी कर लूँगी, हमें हमारी बच्ची वापस नहीं मिलेगी, लेकिन मैंने यही संकल्प लिया कि हम हर संभव कोशिश करेंगे कि इनको फांसी की सज़ा हो, आगे हमारे बच्चियों के साथ ऐसा ना हो, हम ऐसा कुछ करेंगे। हालांकि इतना कहना आसान था, सोचना आसान था, लेकिन करना बहुत मुश्किल रहा सात सालों में। आज भी बच्चियों के साथ कहीं ना कहीं हो ही रहा है, अब तो जिंदा जला रहे हैं। लेकिन इतना ज़रूर है कि हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। जो भी ऐसे परिवार हैं जिसके परिवार में ऐसा कुछ हुआ है, उनको सपोर्ट, सबसे पहले उस बच्ची को सपोर्ट करें, उस महिला को सपोर्ट करें। समाज का भी दायित्व बनता है, कानून तो अपने जगह पे है, समाज का दायित्व बनता है कि जितना हम किसी की हेल्प कर पाएँ करें, क्योंकि हमारी लड़ाई अकेले की नहीं थी। हमारे साथ जब हमको लोग नहीं जानते थे तब भी, भी सपोर्ट किया, आज भी सपोर्ट किया, कर रहे हैं। साथ नहीं थे लेकिन कहीं ना जहाँ थे वहाँ से जुड़े रहे, हमें हौसला देते रहे। आज हम इस मुकाम पे हैं कि नहीं, हम उम्मीद कर सकते हैं कि नहीं अब उनको फांसी हो जाएगी। तो हमारा इस समाज का दायित्व बनता है कि हम एक दूसरे की मदद करें। ज़रूरी नहीं है कि हम अपना सब कुछ लगा दें, लेकिन ज-, इतना ज़रूर है कि जितना हम कर पाएँ उतना ज़रूर हेल्प करें, खासकर उस बच्ची को, उस महिला को जिसके साथ ऐसा कुछ हुआ है। तो हम उसकी हेल्प ज़रूर करें, जितना कर सकें ज़रूर करें।
तो आपने सुना, ये हमारे साथ निर्भया की माँ थी जिनका साफ कहना था कि सात साल का संघर्ष उन्होंने लड़ा और अपनी बेटी को इंसाफ दिलवाया, क्योंकि वो चाहती थी उन्हें इंसाफ मिले और वो डट कर लड़ती रही। और उनका ये भी कहना है कि आगे जो लोग इससे जूझ रहे हैं उनको भी इंसाफ मिलता रहे। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं फराह खान, R9TV।